Hello friends, welcome to more creative. दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, अभिवादन स्वीकार करें। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। आज 26 नवंबर दिन रविवार है, वहीं हिंदी महीना कार्तिक और शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और आप हमें प्रदेश के किस जिले से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। दोस्तों देश भर में मजदूर और किसान 26 नवंबर से करेंगे तीन दिवसीय महापड़ाव। दोस्तों 26 और 28 नवंबर 2023 तक देश भर के राज्यों की राजधानी में किसान और मजदूर साझा महापड़ाव डालेंगे। इस महापड़ाव का आह्वान संयुक्त किसान मोर्चा और सेंट्रल ट्रेड यूनियन के साझे मंच ने किया है। आपको बता दें कि ये महापड़ाव केंद्र सरकार की मजदूर विरोधी, किसान विरोधी, जन विरोधी और राष्ट्र विरोधी नीतियों के खिलाफ है। वहीं मजदूरों और किसानों की मांगों की हिफाजत में केंद्रीय ट्रेड यूनियन संगठनों व संयुक्त किसान मोर्चा के अखिल भारतीय आंदोलन 26, 27 और 28 नवंबर को पूरे देश में महापड़ाव के रूप में होंगे। इसके लिए सभी जिला कमेटी जोरदार तरीके से जन अभियान भी चला रही है, जिसके तहत विभिन्न औद्योगिक क्षेत्रों में जनसंपर्क, पर्चा वितरण, नुक्कड़ सभा कर महापड़ाव को सफल बनाने की अपील की गई है। दोस्तों रविवार से आएगा मध्य प्रदेश के मौसम में बड़ा बदलाव। मध्य प्रदेश मौसम विभाग के अनुसार अरब सागर से नमी मिलने के कारण शनिवार शाम से ही दक्षिण पश्चिम मध्य प्रदेश में बादल छाने लगेंगे और खंडवा, खरगोन में कहीं-कहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। इसके अलावा भोपाल, इंदौर, उज्जैन, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन समेत कई शहरों में रविवार को हल्की बारिश होने का आसार है। वहीं इंदौर संभाग के जिलों में भी ओले गिर सकते हैं। इसके अलावा 26 से 28 नवंबर तक जबलपुर सहित संभाग के जिलों में भी मौसम ऐसा ही बना रहेगा और फिर दिसंबर के पहले सप्ताह से तेज सर्दी पड़ने लगेगी। दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार 26 नवंबर को खरगोन और बुरहानपुर के साथ ही खंडवा, देवास, उज्जैन, रतलाम, मंदसौर, नीमच, आगरमालवा, शाजापुर, सीहोर, हरदा, नर्मदापुरम में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं 27 नवंबर को अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर, हरदा, सीहोर, भोपाल, नर्मदापुरम, बैतूल के साथ रायसेन, सागर, दमोह, छतरपुर, नरसिंहपुर और छिंदवाड़ा में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इस प्रकार से मौसम का पूर्वानुमान है। दोस्तों चुनाव परिणाम से पहले cm Shivraj सिंह चौहान ने लिया है महाकाल से आशीर्वाद। इस पर कांग्रेस ने कस दिया बड़ा तंज। मध्य प्रदेश में किसकी सरकार बनेगी और कौन-कौन नेता विधायक बनकर विधानसभा पहुंचेगा, इसका फैसला 3 दिसंबर को मतगणना के बाद हो जाएगा। लेकिन कांग्रेस और भाजपा में अभी भी दावे और तंज कसने का दौर जारी है। वहीं cm Shivraj सिंह चौहान कल बाबा महाकाल के दर्शन के लिए गए थे।
आज जैसे ही उनकी फोटो अखबारों में छपी, इस पर कांग्रेस ने जमकर तंज कसा है। कांग्रेस के मीडिया विभाग के चेयरमैन के के मिश्रा जी ने cm Shivraj सिंह चौहान की बाबा महाकाल के सामने साष्टांग दंडवत वाली अखबार में छपी फोटो के साथ ट्वीट किया। उन्होंने लिखा है कि हे महाकाल, अभी तक मैं ही सरकार में था, बहुत अहंकार था, इसकी आड़ में मैंने खूब भ्रष्टाचार और खूब अत्याचार किया है। वहीं उन्होंने आगे लिखा कि अब यही महाकाल लेगा महाकाल लोक सहित एक एक पैसे का हिसाब, खुलने वाले हैं अब जेल के द्वार। इस प्रकार कांग्रेस के मीडिया प्रभारी ने cm Shivraj सिंह चौहान पर तंज कसा है। दोस्तों, कर्मचारियों के लिए महत्वपूर्ण खबर है। अब हर महीने की एक तारीख को होगा कर्मचारियों को वेतन का भुगतान। इसके लिए निर्देश भी जारी हो गए हैं। मध्य प्रदेश के सरकारी कर्मचारी तथा अधिकारियों के लिए अच्छी खबर है। कर्मचारियों के वेतन का भुगतान बिना देरी किए एक तारीख को कर दिया जाएगा। इस संबंध में राजधानी भोपाल के कलेक्टर आशीष सिंह और इंदौर कलेक्टर इलैया राजा टी ने जिला कोषाध्यक्ष भोपाल और इंदौर को निर्देश दिए हैं कि प्रत्येक माह की एक तारीख को सभी शासकीय सेवकों को वेतन का भुगतान किया जाए ताकि उन्हें वेतन विसंगति का सामना न करना पड़े। दोस्तों, मध्य प्रदेश सरकार के पास फिर हुई है पैसों की किल्लत। अब सरकार फिर से 2000 करोड़ रुपए का कर्ज लेगी, जो 14 साल के लिए होगा। मध्य प्रदेश सरकार के पास एक बार फिर पैसों की किल्लत हो गई है। ऐसे में सरकार एक बार फिर और कर्ज लेने जा रही है। 3 दिसंबर को आने वाले विधानसभा चुनाव परिणाम से पहले ही यह कर्ज लिया जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि इससे पहले ही प्रदेश सरकार पर तीन लाख इकतीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज है। इसके बावजूद भी सरकार फिर से 2000 करोड़ रुपए का कर्ज लेने जा रही है। यह कर्ज 29 नवंबर को लिया जाएगा। जानकारी के मुताबिक 14 साल के लिए यह कर्ज लिया जाएगा। इसे 29 नवंबर दो तक पटाया जाएगा। दोस्तों, उज्जैन में बाबा महाकाल के दर पर पहुँची देश की सुप्रसिद्ध कथावाचक जया किशोरी जी। प्रसिद्ध कथावाचक जया किशोरी जी ने शनिवार को बाबा महाकाल के दर्शन किए। वे सुबह होने वाली भस्म आरती में भी शामिल हुए। बाबा महाकाल के दर्शन करने के बाद जया किशोरी जी ने मीडिया से चर्चा की। इस दौरान उन्होंने कहा कि आज मैं भस्म आरती में शामिल हुई थी। मंदिर में बड़ी अच्छी व्यवस्था है, जिसके लिए मंदिर समिति को मैं धन्यवाद देती हूँ। इस आरती में शामिल होकर मैंने स्वयं को बाबा महाकाल के करीब पाया है। दोस्तों, आपको बता दें कि सुप्रसिद्ध कथावाचक जया किशोरी जी का प्रवचन अभी उज्जैन में ही चल रहा है। दोस्तों, मकान बनाने के लिए सरकार ने दिए थे प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 150 करोड़ रुपए, लेकिन 15,000 हितग्राही हो गए गायब। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत शहरी गरीबों को पक्का मकान बनाने के लिए सरकार ने 150 करोड़ रुपए की राशि जारी की थी, लेकिन इसमें से 15,000 लोगों ने पहली राशि लेने के बावजूद भी अपना मकान नहीं बनवाया। इसमें से चार लोग अपने पते से ही गायब हो गए। इन लोगों को सरकार की तरफ से पहली किस्त के रूप में एक लाख रुपए की राशि दी गई थी, लेकिन इन लोगों ने मकान नहीं बनवाया है।
इसलिए अब नगरीय संचालनालय ने स्थानीय निकायों को मकान निर्माण नहीं करने वाले लोगों से राशि वसूली के निर्देश दिए हैं। दोस्तों, प्रदेश की राजधानी भोपाल में हुआ है आयुष्मान कार्ड घोटाला। केंद्र सरकार की आयुष्मान योजना में फर्जीवाड़ा करने वाले भोपाल के मैक्स चिल्ड्रन अस्पताल के संचालक के खिलाफ एक और मामला दर्ज किया गया है। इस बार भोपाल के तलैया पुलिस ने मुकदमा कायम किया है। अस्पताल संचालक पर आरोप है कि उन्होंने बच्चे के इलाज के पैसे उसके पिता से ले लिए थे। इसके बावजूद दस्तावेज लेकर आयुष्मान कार्ड के खाते से भी पैसे निकाल लिए। वहीं पुलिस ने कोर्ट के आदेश पर यह प्रकरण दर्ज कर लिया गया है। दोस्तों, उज्जैन के नागदा में पिता ने दिव्यांग बेटी की शादी कृष्ण भगवान अर्थात ठाकुर जी की प्रतिमा से कराई। यह शादी देव उठनी ग्यारस पर हुई है। देव उठनी ग्यारस पर शहर के बिरला ग्राम स्थित लक्ष्मी नारायण मंदिर में दिव्यांग युवती का विवाह ठाकुर जी के साथ किया गया। इस अवसर पर परिजनों ने मांगलिक आयोजन की संपूर्ण रीति रिवाजों का निर्वहन किया। वहीं कन्यादान के लिए परिजन सहित गणमान्य जन भी शामिल हुए। शहर में इस तरह का पहला आयोजन होने से सुर्खियों में बना हुआ है। दोस्तों, बताया जाता है कि दिव्यांग लड़की हाथ पैर से अपंग थी और वह बोल भी नहीं पाती थी। उन्होंने आशा जाहिर की थी कि वह ठाकुर जी से विवाह करेगी, तब पिता ने उनकी शादी ठाकुर जी से कर दी। इस प्रकार से जानकारियाँ थी। तो मिलते हैं सर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।